सुप्रभात बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज के हिंदी के क्लास में। आशा करती हूँ आप सभी कुशल होंगे और आप सबने दीपावली का त्यौहार अपनी सुरक्षा का ध्यान देते हुए हर्षोल्लास के साथ मनाया होगा। आज हम लोग हिंदी फ़र्स्ट के पाठ ग्यारह, कलम आज उनकी जय बोल का अध्ययन करने जा रहे हैं। बच्चों, जो पाठ ग्यारह, कलम आज उनकी जय बोल एक कविता है, जिसे रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। तो सबसे पहले इस पाठ का परिचय हम आपको बताते हैं कि इस पाठ के बारे में क्या कहा गया है, क्या है। चूँकि इस पाठ का नाम है कलम आज उनकी जय बोल। अब आप उत्सुक होंगे कि किसकी जय बोल, उनकी जय बोल यानी कवि ने किसको जय बोलने के लिए कहा है। बच्चों, इस पाठ में कवि ने भारत के वीर सपूतों, क्रांतिकारियों का गुणगान किया है और उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि दी है। वे सपूत जिन जो अनेक यातनाएँ सहते सहते हँसते हँसते अपने प्राणों की बलि दे दी, आहुति दे दी, फिर भी उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। इस पाठ में कलम का अर्थ है रचनाकार, यानी जो देश के रचनाकार होते हैं वो अपनी रचनाओं के माध्यम से ही अभिवादन करते हैं। देशभक्तों का जयघोष केवल देशवासी ही नहीं करते, बल्कि पूरी प्रकृति भी उनके लिए मंगल गीत गाती है। और इस पाठ में हमारे राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर ने अपने कलम के माध्यम से, उन्होंने अपने कलम के माध्यम से उन वीर सपूतों और क्रांतिकारियों को जय घोष का आह्वान किया है, यानी उनको जय जय घोष बोला है अपनी कलम के माध्यम से। उन्होंने उन क्रांतिकारियों को श्रद्धांजलि देते हुए कहा है कि हे कलम, आज उनकी जय बोल, जिन्होंने अपनी अस्थियों को जला करके चिंगारी पैदा की और जलते जलते बुझ गए। अर्थात जो लड़ते लड़ते वीर गति को प्राप्त हुए, परंतु किसी के भी सामने प्रेम की भीख, प्रेम की क्षमा नहीं मांगी। तो बच्चों, आज हम लोग पाठ ग्यारह कलम आज उनकी जय बोल के बारे में पढ़ेंगे।
तो आइए पाठ का शुरुआत करते हैं। इस कविता के माध्यम से राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर ने उन लोगों को अपनी श्रद्धांजलि दी है, जिन्होंने देश के लिए अपार यातनाएँ सही और हँसते हँसते अपने प्राणों की आहुति दे दी और इसके बदले में उन्होंने कुछ भी नहीं चाहा। कविता में देश के महान स्वतंत्रता सेनानियों का गौरव गान स्पष्ट रूप से व्यक्त किया हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस पाठ के माध्यम से राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर ने अपनी कलम के माध्यम से उनका जय घोष किया है, जो क्रांतिकारी हमारे देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। सबसे पहले मैं आपको एक बार पूरी कविता पढ़ करके बताती हूँ। कलम आज उनकी जय बोल, जला अस्थियाँ बारी बारी, चिटकाई जिनमें चिंगारी, जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर, लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी जय बोल। जो अगणित लघु दीप हमारे, तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए किसी दिन, मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, कलम आज उनकी जय बोल। पी कर जिनकी लाल शिखाएँ, उगल रही सौ लपट दिशाएँ, जिनकी सिंहनाद से सहमी धरती रही अभी तक डोल, कलम आज उनकी जय बोल। अंधा चका चौध का मारा, क्या जाने इतिहास बेचारा, साक्षी है उनकी महिमा के, सूर्य चंद्रमा भूगोल खगोल, कलम आज उनकी जय बोल। तो बच्चों, आप इस कविता में देख रहे हैं कि उन्हीं वीर सपूतों और क्रांतिकारियों को रामधारी सिंह दिनकर, जो हमारे राष्ट्र कवि हैं, उन्होंने उनका जय घोष किया है। तो हम एक एक पंक्ति पढ़ते हैं और आपको इसका अर्थ बताते हैं। कलम आज उनकी जय बोल, जला अस्थियाँ बारी बारी, चिटकाई जिनमें चिंगारी, जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर, लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी जय बोल। कवि कह रहे हैं कि हे कलम, आज उनकी जय बोल, मतलब आज तुम उनका जय घोष करो, उनके लिए तुम जय बोलो। जला अस्थियाँ बारी बारी, जिन्होंने जिनकी अस्थियाँ बारी बारी एक एक करके जल गईं, मतलब जो असंख्य सपूत क्रांतिकारी थे उनकी अस्थियाँ बारी बारी से जल गईं। चिटकाई जिनमें चिंगारी, और जिन्होंने चिट चिंगारी उत्पन्न की, ऐसे वीर सपूतों की अस्थियाँ बारी बारी से जल गईं।
जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर, जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर, लिए बिना गर्दन का मोल। और तुम उनके लिए जय बोलो जो पुण्य वेदी पर चढ़ गए, यानी जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति दे दी, लिए बिना गर्दन का मोल, जिन्होंने अपने गर्दन का मोल किए, अपने जान की परवाह करते हुए, न परवाह न करते हुए, जो पुण्य वेदी पर चढ़ गए, अपने प्राणों की जिन्होंने आहुति दे दी, उनके लिए हे कलम तुम जय घोष करो, उनका, उनको जय बोलो। तो पहली पहला जो पैराग्राफ था वो आपको समझ में आ गया कि कवि इस पंक्ति में ये कह रहे हैं कि हे कलम, आज उनका तुम जय घोष करो जिनकी अस्थियां बारी बारी से जल गईं और जिन्होंने चिंगारी उत्पन्न की, जो पुण्य वेदी पर अपने प्राणों की आहुति दे दिए बिना कुछ सोचे समझे। हे कलम, आज तुम उनका जय घोष करो। जो अगणित लघुदीप हमारे, तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए किसी दिन, मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, कलम आज उनकी जय बोल। जो अगणित लघु दीप हमारे, वो क्या थे हमारे, वो लघु दीप, और वो कितने थे? अगणित। अगणित मतलब होता है जिसे गिना ना जा सके, मतलब जो असंख्य लोग थे और वे हमारे लिए लघु दीप थे, दीप के समान थे। तूफानों में एक किनारे, जल जल कर बुझ गए किसी दिन, मांगा नहीं स्नेह मुंह खोल। और वो क्या कहते, जब मतलब तूफान आ रहा था तो वो एक किन, वो तब भी अटल थे। जल जल कर बुझ गए किसी दिन, और वे जलते जलते, यानी वह हंसते हंसते, यातनाएं सहते सहते जल जल कर बुझ गए, यानी जो जिन्होंने चिंगारी उत्पन्न की और जो यातनाएं सहते सहते बुझ गए, यानी शहीद हो गए, चले गए। मांगा नहीं स्नेह मुंह खोल, फिर भी उन्होंने अपने लिए कुछ भी नहीं मांगा, उसके बदले उन्होंने कुछ भी किसी से नहीं मांगा। कलम आज उनकी जय बोल, हे कलम आज तुम उनका जय घोष करो जिन्होंने अपने प्राणों की बलि दी और जो असंख्य असंख्य थे और वो हमारे लघु दीप के समान थे।
पीकर जिनकी लाल शिखाएँ उगल रही सौ लपट दिशाएँ। पीकर जिनकी लाल शिखाएँ, जिनकी लाल शिखाएँ पी करके उगल रही सौ लपट दिशाएँ, यानी जिनका पी करके जो लाल शिखाएँ हैं, यानी उनका जो रक्त है, जब वो शहीद हो गए तो वो पी करके उगल रही सौ लपट दिशाएँ, जो दिशाएँ हैं, हमारी जो चारों दिशाएँ हैं, वो लपटे दे रही हैं। जिनके सिंहनाद से सहमी धरती रही अभी तक डोल। इसमें कवि ये कह रहे हैं कि जब सिंहनाद होता है, यानी जब देशभक्त हमारे होते हैं, जो सिंहनाद करते हैं, आवाज़ करते हैं, गर्जना करते हैं, तो इनसे सभी कांपने लगते हैं। जिस प्रकार से शेर की दहाड़ होती है, शेर की दहाड़ से सब डर जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से जिनके सिंहनाद से सहमी, यानी जिनके आवाज़ से सहमी, यानी डरी हुई धरती रही अभी तक डोल, धरती अभी तक डोल रही है, घूम रही है। कलम आज उनकी जय बोल, कलम आज तुम उनकी जय बोलो, उनका जय घोष करो। जिनके सिंहनाद से, जिनके आवाज़ से अभी भी धरती डोल रही है और जिनका, जिनकी लाल शिखाएँ थी वो पी करके उगल रही सौ लपट दिशाएँ, जो दिशाएँ हैं वो लपट दे रही हैं। अंधा चकाचौंध का मारा, क्या जाने इतिहास बेचारा। साक्षी है उनकी महिमा के सूर्य चंद्र भूगोल खगोल, कलम आज उनकी जय बोल। अंधा यानी जो अंधा व्यक्ति होता है, चकाचौंध का मारा यानी प्रकाश, चकाचौंध मतलब होता है प्रकाश, हर तरफ जो प्रकाश हो, तो अंधा चकाचौंध का मारा, अंधा जो कैसा होता है वो चकाचौंध का मारा होता है, यानी उसे दिखाई नहीं दे सकता है, वह प्रकाश को नहीं देख सकता, अनुभव नहीं कर सकता। क्या जाने इतिहास बेचारा, और इतिहास क्या जाने, यानी ना ही कुछ इतिहास जान सकता है और जिस प्रकार से ना ही अंधा देख सकता है। साक्षी है उनकी महिमा के, साक्षी यानी उनका प्रमाण है महिमा के, उनकी महिमा का प्रमाण क्या है, उनकी महिमा का गौरव क्या है, सूर्य यानी सूर्य, चंद्रमा, भूगोल और खगोल, खगोल यानी आकाश मंडल।
कलम आज उनकी जय बोल, यानी हे कलम तुम आज उनकी जय बोलो जिनका, जिनकी गौरव का प्रमाण जो है वो सूर्य, चंद्रमा, भूगोल और आकाश मंडल हैं। क्योंकि अंधा जो व्यक्ति होता है वह कुछ नहीं जान सकता और ना ही इतिहास उसका गवाह है, लेकिन उसकी जो हमारे क्रांतिकारी वीर सपूत थे उनके महिमा का, उनके गौरव का गुणगान और उनकी गौरव का जो प्रमाण है वो केवल सूर्य, चंद्रमा, भूगोल और खगोल ही बता सकते हैं। तो बच्चों, यह था आपका पाठ कलम आज उनकी जय बोल। आपको समझ में आ गया कि इस पाठ के अंतर्गत कवि ने उन्हीं वीर सपूतों के बारे में बताया है जिन्होंने हंसते हंसते अपने प्राणों की आहुति दे दी और उन्होंने बदले में कुछ भी नहीं चाहा। इस पाठ को हमने पहले बता दिया कि रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। तो बच्चों, यह पाठ जो था यहीं पे समाप्त होता है और इसका भावार्थ जो मैंने आपको बताया वह एक बार अध्ययन कर लीजिएगा। धन्यवाद।